सवाल नंबर एक, किस देश में सात दिन के लिए मनचाही गर्लफ्रेंड किराए पर ले सकते हैं? सही जवाब है चीन देश में आप 31 डॉलर यानी 2460 रुपए देकर सात दिन के लिए मनचाही गर्लफ्रेंड किराए पर ले सकते हैं। सवाल नंबर दो, किस महिला को हुआ सांड से प्यार फिर कर ली सांड से शादी? सही जवाब है महाराष्ट्र में मेडिकल चलाने वाले विजय की पत्नी को घर के गेट पर रोज रोटी खाने वाले सांड से प्यार हो गया और फिर उस सांड से शादी कर ली। सवाल नंबर तीन, किस देश में शादी के बाद दुल्हन के सिर और ब्रेस्ट पर थूक कर दिया जाता है आशीर्वाद? सही जवाब है केन्या और तंजानिया की एक मसाई आदिवासी जनजाति है। इस जनजाति में किसी लड़की की शादी के बाद विदाई के वक्त दुल्हन के पिता अपनी बेटी के सिर और ब्रेस्ट पर थूक कर उसे आशीर्वाद देता है। यह अनोखी परंपरा यहाँ सदियों से निभाई जा रही है। सवाल नंबर चार, उस जीव का क्या नाम है जो हमारे शरीर पर रहता है और रात को सोते समय हमारे चेहरे पर सेक्स करता है?
साथियों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑन कर ले।
सही जवाब है हमारे शरीर पर एक जीव रहता है जिसे स्किन माइट्स कहते हैं। जब हम सो रहे होते हैं तो यह हमारे चेहरे पर सेक्स करते हैं। सवाल नंबर पाँच, चौबीस घंटे में 919 लोगों के साथ शारीरिक संबंध बनाने वाली महिला का नाम क्या है? सही जवाब है 24 घंटे में 919 लोगों के साथ शारीरिक संबंध बनाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड लीसा स्पार्क्स नाम की महिला के पास है। सवाल नंबर छः, किस देश में लड़कों की कमी के कारण लड़कों को दो से तीन लड़कियों से शादी करनी पड़ती है? सही जवाब है ब्रिटेन के एक शहर में। सवाल नंबर सात, अगर नर घोड़ा और मादा जेब्रा सेक्स करते हैं तो दोनों में से कौन सा जीव पैदा होगा? सही जवाब है जेब्रा। सवाल नंबर आठ, किस देश में दुल्हन की मां के सामने सुहागरात मनाई जाती है?
सही जवाब है कोलंबिया देश में दुल्हन की मां के सामने सुहागरात मनाई जाती है। सवाल नंबर नौ, औसतन एक इंसान अपनी 45 साल की उम्र तक कितनी बार सेक्स कर सकता है? सही जवाब है लगभग 2500 से 3000 बार तक सेक्स कर सकता है। सवाल नंबर 10, पुरुषों के लिंग से वीर्य निकलने की गति कितनी होती है? सही जवाब है पुरुषों के लिंग से वीर्य निकलने की औसत गति लगभग 45 किलोमीटर प्रति घंटा मापी गई है, जो उसेन बोल्ट के 100 मीटर का रिकॉर्ड तोड़ने के लिए काफ़ी है।
साथियों, कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले।